लास्ट मंथ जुलाई 2024 के अंदर एक नया एनएफओ लॉन्च हुआ था, उसमें भी इन्होंने एसआईपी की है। लेकिन इंटरेस्टिंगली जब लॉन्च हुआ था उसकी एनएवी दस रुपए की थी और अभी लगभग नौ रुपए की है, नौ रुपए आठ पैसे है टू बी एग्जैक्ट जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक रुपए की एनएवी में यानी कि दस परसेंट से भी ज्यादा की गिरावट, नुकसान देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में जो नए निवेशक हैं वो जब निवेश करते हैं और अपने पोर्टफोलियो को बहुत जल्दी ट्रैक करते हैं ना, तब उनको लगता है कि इसमें तो बहुत बुरे फंस गए हैं, ये तो नुकसान हो रहा है। तो आगे मैं आपको बताऊंगा डिटेल में कि कैसे इस पोर्टफोलियो का पूरी स्कीम है और कितना रिटर्न मिलने वाला है, कितनी एस्टिमेटेड ग्रोथ इनको मिलने वाली है पंद्रह साल में और बीस साल में, क्योंकि इनका जो टाइम होराइजन है वो पंद्रह और बीस साल का इन्होंने मेंशन किया है। तो दोनों के लिए अलग अलग जो है कैलकुलेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो Hello Everyone, राम राम, नमस्कार, मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। और कुछ लोग बोल रहे हैं कि केवल स्टॉक्स पर वीडियो बनाइए, पोर्टफोलियो का रिव्यू थोड़ा बोरिंग लगता है। हो सकता है कुछ लोगों को बोरिंग लगे, लेकिन जब मैं अपना मेल बॉक्स और जब कमेंट देखता हूं नीचे तो बहुत सारे लोग भर भर के अपना पोर्टफोलियो रिव्यू कराना चाहते हैं, रिक्वेस्ट भेजते रहते हैं। इवन कई लोग तो रिपीटेड मेल बार बार, इनका भी कई बार मेल आया था और इनके पहले के बाद के मेल और सारे भी पेंडिंग हैं, कुछ में डिटेल्स अधूरी रहती है इसलिए जो रिव्यू नहीं हो पाते। तो आपको मिक्स कंटेंट मिलेगा, क्योंकि हम जो Investment करते हैं ना उसको भी डाइवर्सिफाई करते हैं, जैसे मैंने खुद भी किया हुआ है। स्टार्टिंग करते हैं जर्नी अपनी जो है मैक्सिमम लोग म्यूचुअल फंड से, और जब हमारी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी बढ़ जाती है तब हम इक्विटी स्टॉक की तरफ भी जो है अपना Investment जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको जब भी मुझे मौका लगेगा कि हाँ ये स्टॉक्स अच्छा है, अभी इसको मैं खुद बाय कर रहा हूँ या फिर बाइंग लेवल पर है, इसको हम फर्दर अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके थोड़े दिन के लिए ट्रैक करके यदि मौका मिला तो निवेश कर सकते हैं, वो वाले स्टॉक का रिव्यू भी आपको चैनल पर मिलता रहेगा। मतलब जो स्ट्रेटजी एक बैलेंस Investment की होती है वो मैं आपको अपनी तरफ से कंटेंट शेयर करने की कोशिश करूंगा। बाकी आपको कोई रिक्वेस्टेड वीडियो चाहिए, किसी और डिफरेंट टॉपिक पर चाहिए, कोई और financial मैनेजमेंट पर आपको सीखना चाहते हो, तब भी कमेंट में मुझे जानने दीजिए, उसके पूर्व मैं वीडियो शेयर करने की कोशिश करूंगा। नवीन द्विवेदी जी ने, इनकी आयु उनतालीस साल की है और इनका Investment इस प्रकार से है। Mentioned S I P please advice final corpus in fifteen and twenty years, पंद्रह और बीस साल का। टाटा स्मॉल कैप फंड बारह हजार पाँच सौ रुपये महीने के एसआईपी कर रहे हैं। क्वांट स्मॉल कैप फंड पैंतालीस सौ रुपये महीने के एसआईपी कर रहे हैं। Motilal Oswal mid cap fund के अंदर इन्होंने चार हजार रुपये महीने के एसआईपी की है। Tata mid cap Nifty one fifty momentum fifty, ये वाला जो फंड है इंडेक्स का है, यानी कि टाटा मिड कैप वन फिफ्टी जो निफ्टी वाला इंडेक्स है उसका ये फंड है, इंडेक्स फंड है। चार हजार रुपये महीना इसके अंदर जा रहा है। और जिस फंड की मैं स्टार्टिंग में बात कर रहा था कि जुलाई दो हज़ार चौबीस में फंड लॉन्च हुआ था, उस समय दस रुपए की एनएवी थी, अभी नौ रुपए के आसपास है। तो वो फंड है मोतीलाल ओसवाल डिफेंस फंड, इसमें भी चार हजार रुपये महीने की एसआईपी कर रहे हैं। तो ये फंड जो है ना डिफेंस वाला, ये डेडिकेटेडली जो डिफेंस की कंपनी है, सेक्टर की जो कंपनी है, उनमें निवेश करते हैं। और यदि इस इंडेक्स की बात करें तो मैंने इसका रिव्यू भी किया था। तो जब भी हम किसी सेक्टोरल बेस्ड फंड में निवेश करते हैं, थीमेटिक फंड में निवेश करते हैं, तो उसकी ग्रोथ उस थीम पर या फिर उस सेक्टर पर डिपेंड करती है। तो अभी इस जो डिफेंस सेक्टर है, पिछले दो तीन सालों में तो बहुत भयंकर रिटर्न दिए हैं, तो हो सकता है कुछ टाइम के लिए स्लो डाउन भी या कंसोलिडेशन देखने को मिले, लेकिन लॉन्ग टर्म में ऑर्डर बुक अच्छी है, गवर्नमेंट का भी बहुत अच्छा खासा फोकस है, एक्सपोर्ट बढ़ने वाला है, तो ये फंड भी आपको अच्छे रिटर्न बनाकर दे देगा। और यदि किसी को लमसम करना है तो अब ये अभी भी सही टाइम हो सकता है, क्योंकि एनएवी अभी भी दस की जगह नौ रुपए की आपको मिल रही है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म के लिए आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और जब पंद्रह से बीस साल का टाइम होता है तो इन्होंने टाटा स्मॉल कैप में अच्छा खासा पैसा डाला है, क्वांट स्मॉल कैप में भी ठीक अमाउंट डाला है, तो मैक्सिमम इनका एसआईपी का अमाउंट जो है I think more than fifty percent वो स्मॉल कैप में जा रहा है। तो पंद्रह या बीस साल का, इवन पंद्रह साल का टाइम, दस साल का टाइम भी है, तब आप स्मॉल कैप में जरूर निवेश कीजिएगा। और पंद्रह साल का जब हमारे पास टाइम है या बारह साल का टाइम है, तो दस साल तो हमारे पास ऐसे कोर टाइम फ्रेम है जिसमें कि केवल हम अपना पैसा स्मॉल कैप में रख सकते हैं। और जब बारह या तेरह पंद्रह साल का टाइम है तो उससे दो तीन चार पाँच साल पहले हम ट्रैक कर लेंगे कि, कि हमारा फंड कैसा परफॉर्म कर रहा है। वैसे ट्रैक तो हम छः महीने या एक साल में करते ही रहेंगे, कुछ बड़ा चेंजेस अगर हुआ, कुछ बड़ी गड़बड़ हुई तो हम उसको शिफ्ट कर देंगे, नहीं तो अपना फंड जो है दस साल तक एटलीस्ट स्मॉल कैप में कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद according to the time frame जो रिटर्न मिले हैं हम उसको रिडीम करके किसी और फंड में या फिर किसी और एसेट क्लास में, यदि हमें ज़्यादा रिस्क लगता है और मार्केट गलत है तब हम उसको शिफ्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब जब पंद्रह और बीस साल की बात होती है तो मान लीजिए मैंने रिटर्न कंसीडर किया पंद्रह परसेंट या सत्रह परसेंट, तो जब पांच साल का टाइम होराइजन बढ़ाएंगे तो आपको एक जादू होते हुए दिखेगा कि जो पिछले पंद्रह साल में नहीं हुआ वो केवल पांच साल एक्सटेंड करने के बाद हो जाएगा, डबल से भी ज्यादा आपका फाइनल कॉर्पस बनते हुए दिखेगा। उसी के साथ कुछ लोग ये भी बोल सकते हैं कि हाँ पंद्रह साल में इतना रिटर्न मिला है तो अगले बीस साल में इतना नहीं मिलेगा। तो उसी को कंसीडर करते हुए मैंने खुद एक परसेंट लोअर रिटर्न कंसीडर किया है जब हम पंद्रह साल से बीस साल की जर्नी जो है कंप्लीट करेंगे। तो पंद्रह साल की यदि बात करते हैं इस पोर्टफोलियो से, स्कीम सारी ठीक है, जो स्कीम आपकी दो तो इंडेक्स की फंड है और दो स्मॉल कैप फंड है और एक मिड कैप है, मोतीलाल ओसवाल मिड कैप, बहुत शानदार फंड है। पिछले टाइम फ्रेम की यदि बात करें सिंस इंसेप्शन लगभग इसको दस साल के आसपास का टाइम फ्रेम हो चुका है। मैंने इसका रिव्यू भी किया था, टॉप मिड कैप फंड्स भी आपके साथ शेयर किए थे, उसमें भी नंबर वन पर आई थिंक था ये, ठीक है। अभी के फ्रेम में Motilal Oswal mid cap fund long term में इसने कुछ स्मॉल कैप को भी बीट किया है, बहुत शानदार रिटर्न दिए हैं, ठीक है। तो सारे फंड्स आपके ठीक है, कोई भी फंड आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है सच। और नंबर ऑफ स्कीम भी आपकी बहुत मतलब सेलेक्टेड है, पांच स्कीम है और उनतीस हजार रुपये महीने की आपकी अच्छी खासी एसआईपी भी जा रही है। इस पर मुझे उम्मीद है कि सेवनटीन परसेंट के लोअर साइड की बात कर रहा हूं, सेवनटीन सत्रह परसेंट के रिटर्न पंद्रह साल में मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। अब मार्केट में हो तो कुछ भी सकता है और मैं तो यही चाहूंगा कि सेवनटीन प्लस ही आपको रिटर्न मिले। तो इतने रिटर्न मिलते हैं तब कितना बनेगा वो देख लेते हैं। उनतीस हजार रुपये महीने के एसआईपी से अगले पंद्रह साल में आप जमा कर लोगे बावन लाख बीस हजार रुपए। इस पर आपको सत्रह परसेंट के रिटर्न यदि ग्रोथ मिलती है तो एक करोड़ अट्ठासी लाख रुपए एडिशनल यानी कि ग्रोथ मिल जाएगी। फाइनल कॉर्पस आपका जो बावन लाख बीस हजार प्लस एक करोड़ अट्ठासी लाख को जोड़ते हैं दो करोड़ चालीस लाख रुपया पंद्रह साल में बनने की उम्मीद है।
इस उनतीस हजार रुपए की एसआईपी से। कितना? दो करोड़ चालीस लाख रुपया। अब ये दस पंद्रह बीस लाख ऊपर या दस पंद्रह बीस लाख नीचे भी हो सकता है, यानी कि दो चालीस का सवा दो भी रह सकता है और ढाई भी बन सकता है, ठीक है। अब देखते हैं यदि हम इसको पांच साल और कंटिन्यू कर लेते हैं, यानी कि बीस साल तक कंटिन्यू करेंगे, तो रिटर्न मैंने कंसिडर किए इंस्टीड ऑफ 17% ओनली 16%, एक परसेंट से डाउन कर दिया और एक परसेंट का बहुत बड़ा फर्क मिलता है, देखने को मिलता है। लेकिन यहां पर जो पांच साल का टाइम फ्रेम है अगला, उसकी यदि बात करें, देखिए आपकी आपको वेल्थ क्रिएट होते हुए दिखेगी। उनतीस हजार रुपए की एसआईपी अगले बीस साल में आपकी जेब से चले जाएंगे। यहाँ पर उधर बावन जा रहे थे, उनहत्तर लाख साठ हजार रुपए अब इसमें जाएंगे आपके sixty nine point six zero lakh rupees. इस पर आपको जो केवल ग्रोथ मिलेगी at the rate of sixteen, सोलह परसेंट, चार करोड़ सैंतीस लाख रुपया। ये होता है टाइम फ्रेम की वैल्यू। यदि अपना आप टाइम बढ़ाते हो, मैं हमेशा आपको यही बताता हूं कि पैसा जो बनता है ना वो आपके पैसे से कम बनता है, टाइम से ज़्यादा बनता है। जितना ज़्यादा टाइम दोगे। मैं बहुत सारे बड़े लोगों के पोर्टफोलियोज, उनकी इन्वेस्टिंग हैबिट्स या बुक में जब पढ़ता हूँ ना, तो बहुत लोग आपको बताते हैं, आप भी मोटिवेट होते हो, आप भी ऐसे लोगों को देखकर स्टॉक मार्केट में कई बार आते हो, अरे इंडिया में ये लोग बड़े रहे, इन्होंने इतना पैसा बनाया, पाँच हज़ार लगाए, पाँच हज़ार करोड़ बना लिए। या फिर बफे साहब को देखकर आते हैं कि हाँ वॉरेन बफे जी ने इतना पैसा बना लिया, उनकी कंपनी का एक शेयर की कीमत इतनी है, तो वो कैसी हो गई है? एक दिन में नहीं हुई है। उनका एवरेज होल्डिंग पीरियड ही पंद्रह बीस साल है, मैक्सिमम टाइम उनको चालीस पैंतालीस साल भी उनका होल्डिंग पीरियड है, जो चालीस पैंतालीस साल से वो कंपनियां बेची नहीं है, होल्ड किया है, समय मिला तो एवरेजिंग की है। तो टाइम पैसे बनाता है। एक स्टॉक अच्छे भाव पर लिया और अच्छी कंपनी है, ट्रैक करते रहिए। ऐसा ही म्यूचुअल फंड के साथ होता है। अच्छे म्यूचुअल फंड में आपने निवेश कर लिया, ट्रैक करते रहिए छह महीने एक साल में, और उसके साथ स्टिक रहिए। बीच बीच में हो सकता है छह महीने, साल भर, डेढ़ साल, दो साल के लिए उसमें डाउनग्रेड भी देखने को मिले, तो भी आपको उसके साथ कंटिन्यू करना चाहिए। मतलब यदि मार्केट ही डाउन है तब, या फिर सेक्टर डाउन है तब, यदि फंड के अंदर कुछ गड़बड़ हो गई है तब डिपेंड करता है कि आपको क्या एक्शन लेना, वो उस बात पर निर्भर करेगा। तो पैसा टाइम से ज्यादा बनता है। तो चार करोड़ सैंतीस लाख बीस साल में आपको इस पर ग्रोथ मिल रही है लगभग। यदि हम ऐड कर देते हैं इसको जो इन्वेस्टेड अमाउंट है sixty nine point six zero lakh, तो आपका फाइनल कॉर्पस 5.07 करोड़ यानी कि पांच करोड़ सात लाख बनते हुए दिखाई दे रहा है। ऊपर के हटा भी दो, सात लाख सात लाख कुछ नहीं, ठीक है। पांच करोड़ राउंड फिगर में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कितना था आपका पंद्रह साल में? दो करोड़ चालीस लाख रुपया, ढाई लाख, ढाई करोड़ भी इसको मान लेते हैं, तो इधर कितना हो गया? पांच करोड़ या उससे भी ज्यादा। और रिटर्न कितने कर दिए हमने? एक परसेंट कम। और ये रिटर्न ऐसा नहीं है कि बीस साल वाला जो पांच साल, पंद्रह से पांच साल वाला टाइम फ्रेम है उसमें कम मिलेंगे, नहीं, वो रिटर्न स्टार्टिंग से ही बीस साल के सिक्सटीन परसेंट कंसिडर किए मैंने। तो ऐसा मत सोचिएगा कि अरे बाद के पांच साल वाले आपने सोलह परसेंट कंसिडर किए, नहीं, सारे ही फंड के मतलब जो हमने एक मतलब स्टार्टिंग की और बीस साल तक कंटिन्यू किया, सोलह परसेंट के रिटर्न वो कंसिडर किए गए हैं, ठीक है।
तो बहुत सही आपका डिसीजन है, आ, स्कीम भी आपकी अच्छी है, बशर्ते कंडीशन यही है कि हर किसी को अपने Investment के साथ कंटिन्यू रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोग यहाँ पर रिव्यू कराते हैं, मुझे भी अच्छा लगता है, आपको सुनने के बाद भी अच्छा लगता होगा कि अरे इतना पैसा बन जाएगा, हम तो अमीर बन जाएंगे। हाँ अमीर बन जाओगे, लेकिन अमीर कब बनोगे? जबकि अपने Investment को 15 या 20 साल के लिए कंटिन्यू करोगे। और बहुत मैक्सिमम लोगों के साथ ऐसा नहीं हो पाता, वो कंटिन्यू कर ही नहीं पाते हैं। कई बार तो उनको शॉर्ट टर्म में इतना पैसा बनता हुआ दिखाई देता है कि अरे नहीं बस निकाल लो, अब नहीं, हो गया अपना काम। कई बार ऐसा लगता है कि रिटर्न बहुत नीचे चले गए हैं और वो समझ नहीं पाते हैं, और वो सब समझ आएगी ना तभी मार्केट से पैसा बनता। जिस दिन वो समझ डेवलप हो गई तो आप म्यूचुअल फंड छोड़कर स्टॉक मार्केट की तरफ भागोगे और स्टॉक मार्केट से भी अच्छे पैसे बना लोगे। तो उम्मीद करता हूं नवीन द्विवेदी जी सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। और यदि किसी और का कोई सवाल है पर्सनल फाइनेंस को लेकर, अब पर्सनल मतलब कि आपको अपना मंथली financial मैनेजमेंट और इन्वेस्टिंग कैसे करनी चाहिए, कुछ मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं तो let me know in the comment box, box पर भी शेयर कर सकते हो। वही चीज़ें शेयर कीजिए जो मैं वीडियो बनाऊं तो बाकी लोगों के साथ भी उसको शेयर कर पाऊं। ऐसा कुछ नहीं कि आपने कुछ अपना पर्सनल प्राइवेट चीज़ें ऐसी शेयर कर दी कि मुझसे पूछ रहे हो, नहीं, कोई भी डेटा मेरे ही नहीं, किसी के साथ भी ऐसा अपना पर्सनल शेयर मत करना जो कि केवल आपके लिए पर्सनल आपकी इंफॉर्मेशन है, किसी के साथ शेयर मत करना, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।